मैं आप लोगों के साथ समर समेस्टर कुछ रूल्स डिसकस करने थे जो को नोटिफाई हुआ है फिफ जलाई को इस नोटिफिकेशन के अंदर यह चेंजिंग है कि जो पहले बीएस एमसी एंफिल और पीएडी इनके जो क्लेंडर था वो डिफेंट था मगर इस नोटिफिके और इनका फाइनल एग्जाम फिफ्ट अक्तूबत नो तो यह एट अगस्त से लेकर 19 अगस्त तक यह डेट है यह आपके समय समेस्टर के इसमेस्टर के इसमें परस्ट होगा आप इसके फिर्स थी डेज में यानि एट फूलेवन आप आप अप्लिकेशन समिट करवाएंग इसके बाद क्लासिस स्टार्ट हो जाएंगे आपकी फिजिकल या ओनलेंगे डिबेंड अपॉन सिच्वेशन है यह 22 अगर से स्टार्ट हो जाएंगे इंका मेंटरम जैंब अगर से होगा 25 सब्सक्राइब और यह रफली आपका वन मंत का स्मेस्टर है जिसमें आप जिसमें आपो 48 लेक्शर कवर करने हैं इसके अगर्डिंगली यह 4 वीक तो उसके अगर्डिंगली आप लेक्श्र कड़ें आप इसमें नमबर वन इसके रूल को बन बवन डिसक्स कर लेते हैं 9.1 में के इसके इंदर आप कोई भी आउड़िट की देफिशिंसी नहीं पढ़ें वहीं कर सकते हैं इसके लावा नहीं कर सकते हैं कि आप maximum four courses जो हैं उनको फियल या इंप्रूफ के courses हैं उनको आप enroll करवा सकते हैं अगर आपके पास जो है फाइनल स्मेस्टर है तो अगर जिन बचों का CGP 2.5 से बिलो है और MPAD के CGP 2.8 बिलो है तो वो जो बच्चे हैं वो भी गलोट का इंप्रूफ कर सकते हैं कि इन बच्चों का BS और MSC 4th के लिए BS 8th 10th और MSC 4th और MPAD के लिए CGP 2.5 अबफ और MPAD के लिए 2.8 अबफ है तो वो D grade को इंप्रूब नहीं कर सकेंगे क्योंकि वो उनकी degree complete हो चुकी इनका final year है तो वो इसको इंप्रूब नहीं कर सकेंगे सिर्फ F grade अगर उनका है तो उसको वो पास के लिए कर सकेंगे इसके लावा अगर उसके लावा आप तक D grade के लावा कोई भी fail course है तो आप लोग इसमें जो summer semester के अंदर improve के लिए करवा सकते हैं तो अब यह याद है अगर आप final semester में हैं जैसे LLB है 10th semester है D pharmacy 10th semester है या BS 8 semester है other courses जिनके 8 semester होते हैं तो अगर उनका सीज़ पर 2.5 बिलो है तो आप कोई भी course इंप्रूब नहीं कर सकते हैं मगर इसके अलावा जो बच्चे हैं जैसे जो BS 2nd में है BS 4 में है BS 6 में है या फिर MSA 2nd में है वो कोई भी course जो D grade है इसको improve कर सकते हैं और जो fail course को मगर यह conditions final वालों के लिए हैं को 2.5 बिलो सीज़ बिलो कर सकते हैं otherwise नहीं कर सकते हैं और maximum course आप 4 courses ले सकते हैं इसमें है कि अगर आप सिर्फ एक student भी है अगर teacher agree करता है department agree होता है उस course के लिए तो वो course जो है वो department offer कर सकता है इसकी जो per course fee है 5000 लोगी यानिए अगर आप 4 courses के लिए अप्लाय करते हैं तो आपकर 20,000 fee वो bank में जमा करवानी पड़ेगी अगर after approval अपने पहले approval नहीं अपने पहले approval नहीं आपका जो इन्रोल्मेंट फार्म है वो अपने पास जाएगा अप्रूव परेंगे तो फिर आपका fee voucher इसके लाब रूल से जो 9.8 है यह teachers के लिए यह students के relevant नहीं है और जो फाइनली है कि जो आपका फेल्ड course है आपका drop out का criteria यह summer semester का होनी के बाद बनेगा इससे पहले आप लोगों का summer semester का कोई रूल नहीं बनेगा यह जो मैंने डूल सकता है यह main campus, sub-campuses यह जैसे जो है हमारा keynote campus है हफजाबाद campus है या दर्साहिवाल campus है या अलिया campus वहां पर यह summer semester अन्रॉल करवा सकते हैं तो उसके लिए जो डेट है वो फस्ट अगस्त है तो आप अपने department जो अपने college के अंतर जो अपनी application करवाएंगे वह इनकी full detail है आप इसके साथ आपकी college के principal युनिवस्टी को आप इनका data send कर देंगे 1st August तर नहीं आप लोगों ने जो अपने college के principal को हैं अपने college के head of the department हैं उनको जमा करवा देनी हैं ताके फिर्स्ट अगस्त तक आपकी applications तक पहुंच जाएं और university उनके accordingly decide कर सके कि हमने एक course offer करने हैं और प्राफर रिजमेट अरगस्टरेशन की वह टाइमली हो सके और फिर्स भी आप लोगों की पेह हो सके सेपरेटली उस रिजल्ट को आपडेट करवाना बड़ता इटी और इसका मेथड में आपको आज इवनिंग में ये कल आज शयत परूंगा थेंक यू पर वाचिंग डिस और इसके में आपको भी पैसें होदा आप मुझे वोचके में एक मेंट के अंदर थेंक यू बर्माच लाव फिर्स